Good morning students. Class third maths. Page number thirteen. Students आपको याद होगा लास्ट वीडियो में हमने प्लेस वैल्यू निकालना सीखा था। और एक्सरसाइज 1.2 का A part write the place value of each digit मैंने आपको खुद ट्राई करने के लिए कहा था। आप लोगों ने इसे ट्राई किया? वेरी गुड चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्सरसाइज 1.2 का B part write the number students देखिए बी पार्ट जो है वो हमारे ए पार्ट के जस्ट अपोजिट है। ए पार्ट में हमें एक नंबर दिया गया था और कहा गया था हमें हर डिजिट का प्लेस वैल्यू निकालना है। यहाँ पे हमें प्लेस वैल्यूज दी गई हैं और हमें उनसे नंबर बनाना है। तो देखिए हम इसे कैसे करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे आपको इजी हो जाए उसके लिए यहाँ पे प्लेसेस लिख लेते हैं। अब देखिए वंस प्लेस का जो डिजिट है वो होगा टू। टेंस प्लेस की प्लेस वैल्यू थर्टी है तो टेंस प्लेस पे जो डिजिट आएगा वो होगा थ्री। हंड्रेड्स प्लेस की प्लेस वैल्यू है फोर हंड्रेड तो हंड्रेड्स प्लेस पे जो नंबर आएगा वो है फोर। थाउजेंड्स प्लेस की प्लेस वैल्यू टू थाउज़ेंड तो थाउजेंड्स प्लेस का नंबर जो होगा वो होगा नंबर टू। तो देखिए अब जो नंबर बना वो है two thousand four hundred thirty two. इसे करने का एक और तरीका है, इन ज़ीरोज़ को आपको हटा के सिर्फ नंबर्स नंबर्स को उनके प्लेसेस में लिख देना है। अब सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट भी ऐसे ही होगा। देखिए वंस प्लेस की प्लेस वैल्यू है टू, तो वंस पे नंबर आएगा डिजिट टू। टेंस प्लेस की प्लेस वैल्यू एट्टी, तो टेंस प्लेस की डिजिट होगी एट। हंड्रेड्स प्लेस की प्लेस वैल्यू फोर हंड्रेड, तो हंड्रेड्स प्लेस पे जो डिजिट आएगा वो है फोर। थाउजेंड्स प्लेस की प्लेस वैल्यू सेवन थाउजेंड, तो सेवन आएगा हमारे थाउजेंड्स प्लेस में। तो नंबर जो बना वो है seven thousand four hundred eighty two. Ones place की प्लेस वैल्यू टू, तो यहाँ का डिजिट आएगा टू। टेंस प्लेस की फिफ्टी, तो टेंस प्लेस पे डिजिट आएगा फाइव। हंड्रेड्स प्लेस की प्लेस वैल्यू फोर हंड्रेड, तो हंड्रेड्स प्लेस पे आएगा four. Thousand place nine thousand, तो यहाँ पे आएगा नाइन। तो जो नंबर बना वो है nine thousand four hundred fifty two.
आगे बढ़ते हैं C part, write the place value of the colour digit. Students देखिए यहाँ पे आपको कुछ नंबर्स लिख के दिए गए हैं। उन नंबर्स में एक डिजिट रेड, रेड कलर का है। देखिए जैसे फर्स्ट नंबर है 5309, इसमें जो 9 नंबर है वो रेड कलर का है। तो आपको जो ये कलर वाले डिजिट है इसकी प्लेस वैल्यू लिखनी है। देखिए 9 नंबर कौन से प्लेस पे है? वंस प्लेस पे, तो 9 का प्लेस वैल्यू होगा 9। सेकेंड नंबर है 2761, तो कलर डिजिट जो है वो है 7 और 7 कौन से प्लेस पे है? Ones, tens, hundreds, hundreds place पे है 7, तो 7 का प्लेस वैल्यू होगा 700। नेक्स्ट नंबर है 3941, इसमें कलर डिजिट है 3। देखिए 3 कौन से प्लेस पे है? Ones, tens, hundreds, thousands. 3 है थाउजेंड्स प्लेस पे, तो 3 की प्लेस वैल्यू होगी 3000। नेक्स्ट नंबर है 2615, इसमें कलर डिजिट है 5, 5 है वंस प्लेस पे, तो उसकी प्लेस वैल्यू होगी 5। नेक्स्ट नंबर है 4695, इसमें कलर्ड नंबर है हमारा 6। देखिए 6 कौन से प्लेस पे है? वंस, टेंस, हंड्रेड्स, तो 6 की प्लेस वैल्यू होगी 600। नेक्स्ट नंबर है 4562, इसमें कलर डिजिट है 4 और 4 का प्लेस है थाउजेंड्स, तो 4 की प्लेस वैल्यू होगी 4000। नेक्स्ट नंबर है 2615, इसमें कलर डिजिट है 6, 6 का प्लेस है वंस, टेंस, हंड्रेड्स, 6 का प्लेस है हंड्रेड्स, तो 6 की प्लेस वैल्यू होगी 600। नेक्स्ट नंबर है 8345, इसमें कलर डिजिट है 8, 8 का प्लेस है ones, tens, hundreds, thousands, thousands place पे है 8, तो 8 की प्लेस वैल्यू होगी 8000। नेक्स्ट नंबर है 8272। देखिए इसमें कलर्ड नंबर है 2 और 2 का प्लेस है ones, tens, hundreds, hundreds place का है 2 नंबर, तो 2 की प्लेस वैल्यू होगी 200। तो आपने इस तरीके से प्लेस वैल्यू निकाली। आगे बढ़ते हैं D part, write the expanded form.
स्टूडेंट्स, मैंने आपको एक्सपेंडेड फॉर्म भी समझाया था। इसे निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, जो नंबर हमें दिया गया है उसमें हमें उस नंबर के हर डिजिट का प्लेस वैल्यू निकालना होगा और उसको प्लस करते हुए लिखना होगा, तो हमारी एक्सपेंडेड फॉर्म बन जाएगी। देखिए फर्स्ट नंबर है 4718। तो देखिए फोर, फोर का प्लेस है थाउजेंड्स, तो हमने लिखा 4000, ये इसकी प्लेस वैल्यू हुई। हंड्रेड प्लेस पे है सेवन, तो सेवन की प्लेस वैल्यू हुई सेवन हंड्रेड। टेंस प्लेस पे है वन, तो वन की प्लेस वैल्यू टेन और वंस प्लेस पे है एट, एट की प्लेस वैल्यू एट। हमने इस तरीके तरीके से इसे एक्सपेंड कर दिया, तो ये है इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म। बाकी भी हम ऐसे ही करेंगे, चलिए करते हैं। Seven seven thousand ninety eight, seven का प्लेस थाउजेंड्स, तो इसकी place value seven thousand. Hundred place पे है जीरो, टेंस प्लेस पे नाइन, प्लेस वैल्यू नाइन्टी और वंस प्लेस पे eight, place value eight. Next number five thousand two, thousand place पे है फाइव, तो इसकी प्लेस वैल्यू हुई फाइव थाउजेंड। हंड्रेड प्लेस पे है जीरो, तो जीरो। टेंस प्लेस पे भी जीरो है तो हम जीरो ही लिखेंगे, क्योंकि जब हम जीरो को हंड्रेड से या टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जीरो ही आंसर आएगा, इसलिए हमारी प्लेस वैल्यू भी जीरो होगी। वंस प्लेस पे है टू, तो टू की प्लेस वैल्यू टू। नेक्स्ट है six thousand five hundred, thousand place पे है सिक्स, सिक्स की place value six thousand. Hundred place पे है फाइव, तो फाइव की place value five hundred. Tens place पे जीरो, प्लेस वैल्यू जीरो और वंस प्लेस पे भी जीरो, तो वंस की place value zero. Next number है three thousand four hundred fifty six, three हमारा थाउजेंड प्लेस पे है तो थ्री की place value three thousand. Hundred place पे है फोर, फोर की place value four hundred. Tens place पे है फाइव, फाइव की प्लेस वैल्यू फिफ्टी और वंस प्लेस पे है सिक्स, तो सिक्स की प्लेस वैल्यू सिक्स। तो हमने इसे प्लस करते हुए ऐसे लिख दिया, तो ये हुई इनकी एक्सपेंडेड फॉर्म। एक्सपेंडेड फॉर्म से शॉर्ट फॉर्म बनती है, मैंने आपको सिखाया था। आप इन सबको प्लस कर दोगे तो ये नंबर आ जाएगा और ये हो जाएगी इसकी शॉर्ट फॉर्म। चलिए आगे बढ़ते हैं E part, write the number. देखिए इसमें क्या करना है, आपको कुछ प्लेस वैल्यूज जो हैं वो प्लस के रूप में लिखी हुई हैं, आपको उन्हें प्लस करके नंबर बनाना है, कौन सा नंबर आएगा। चलिए फर्स्ट को करते हैं plus, three thousand plus sixty. चलिए इसे प्लस करते हैं।
वंस प्लेस वंस के साथ प्लस होगा, टेंस टेंस के साथ होगा। ज़ीरो को ज़ीरो से प्लस किया, ज़ीरो। सिक्स को ज़ीरो से किया, सिक्स, ज़ीरो, क्योंकि हंड्रेड प्लेस पे कुछ है ही नहीं तो जो ये फ़र्स्ट नंबर है ये सेम आ जाएगा, क्योंकि हंड्रेड्स और थाउजेंड्स प्लेस पे प्लस करने के लिए दूसरे नंबर में नहीं है कुछ भी, तो हम इसे एज it is लिख देंगे। तो जो नंबर आया वो हुआ थ्री थाउज़ेंड सिक्सटी। नेक्स्ट करते हैं इसे प्लस। वंस वंस के साथ प्लस होगा, टेंस टेंस के साथ। Nine plus zero plus zero, nine. देखिए यहाँ पे सिर्फ़ वंस प्लेस की वंस प्लेस है, टेंस नहीं है। इसमें दो डिजिट है, टेंस प्लेस पे एट है और इसके टेंस प्लस पे ज़ीरो है। एट प्लस ज़ीरो एट, और इसमें हंड्रेड्स और थाउजेंड्स प्लेस है ही नहीं, तो हम ज़ीरो और एट यहाँ लिख देंगे। तो नंबर जो आया वो हुआ एट थाउज़ेंड एटी नाइन। चलिए इसे भी ऐसे प्लस करते हैं। वंस को वंस के साथ, टेंस को टेंस के साथ, हंड्रेड्स को हंड्रेड्स के साथ। Zero plus zero plus zero, zero, तो वंस प्लेस पे आएगा ज़ीरो। टेंस प्लेस पे देखो यहाँ सेवन है, यहाँ ज़ीरो है, यहाँ ज़ीरो है। Seven plus zero plus zero seven, तो टेंस प्लेस पे आया सेवन। हंड्रेड्स प्लेस देखिए यहाँ पे कुछ नहीं है हंड्रेड्स प्लेस पे, तो हम इन दोनों नंबर्स को देखते हैं। इसके हंड्रेड्स प्लेस पे है नाइन और इसके हंड्रेड्स प्लेस पे है ज़ीरो, तो नाइन प्लस ज़ीरो नाइन, और थाउजेंड प्लेस पे सिर्फ़ सिक्स है, तो यहाँ आएगा सिक्स। तो हमने इन्हें प्लस किया, आगे बढ़ते हैं। Eight plus zero plus zero eight, तो वंस प्लेस पे आया एट। टेंस प्लेस पे देखिए यहाँ पे कुछ नंबर नहीं है, इसमें टेंस प्लेस पे सेवन है और इसमें ज़ीरो, तो seven plus zero seven. Hundred place पे देखो बस इसी में एक नंबर सेवन, इन दोनों नंबर्स में हंड्रेड प्लेस पे कोई डिजिट नहीं है, तो हंड्रेड प्लेस पे आएगा सेवन और थाउजेंड प्लेस है ही नहीं, तो नंबर हुआ seven hundred seventy eight. Next करते हैं वंस प्लेस पे three plus zero plus zero plus zero, तो वंस प्लेस पे आया थ्री, टेंस प्लेस इसमें है ही नहीं। अब इन टेंस प्लेस के डिजिट्स को प्लस करते हैं। One plus zero plus zero one, इसमें हंड्रेड प्लेस नहीं है तो इन दोनों के हंड्रेड प्लेस को प्लस करेंगे। Five plus zero five, four, thousand place पे एक ही डिजिट है फोर, तो जो नंबर आया वो है four thousand five hundred thirteen. Next करते हैं ऐसे ही वंस प्लेस को प्लस किया तो आया वन। इसमें टेंस प्लेस का डिजिट है ही नहीं तो इन्हें करेंगे plus. Nine plus zero plus zero nine. Hundred place पे वन और ज़ीरो है, वन प्लस ज़ीरो वन, और थाउजेंड प्लेस पे सिर्फ नाइन है तो nine, nine thousand one hundred ninety one. तो इस तरीके से हमने इन्हें प्लस किया। इसको शॉर्ट फॉर्म भी कहते हैं। इसमें स्टूडेंट्स क्या करना होगा आपको, आप लोग इन जीरोस को हटा के इस नंबर्स को ऐसे लिख भी सकते हैं तो भी हमारा हो जाता है। ये जस्ट इसके अपोजिट है, एक्सपेंडेड फॉर्म के अपोजिट है ये। इसमें से हमें जीरोस को हटा के इसे प्लस कर देना है ऐसे, और आप इसको इस तरीके से ही प्लस कर सकते हैं। ये एक तरीका मैंने ही बताया है आपको। तो ये था हमारा एक्सपेंडेड फॉर्म और शॉर्ट फॉर्म। सो स्टूडेंट्स, आपसे फिर होगी मुलाकात नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप जो मैंने आज आपको सिखाया है इसकी प्रैक्टिस कीजिए। Thank you.